भारत में कोरोना संक्रमण के मामलों में अचानक बड़ी गिरावट दर्ज की गई है। पांच महीने के बाद सबसे कम कोरोना केस सामने आए हैं। मंगलवार सुबह स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी ताज़ा आंकड़ों में मंत्रालय के अनुसार पिछले चौबीस घंटे में पच्चीस हजार एक सौ छाछठ नए कोरोना केस आए हैं और चार सौ सैंतीस संक्रमितों की जान चली गई है। इससे पहले पंद्रह मार्च को चौबीस हजार चार सौ बानवे केस सामने आए थे। वहीं देश भर में पिछले चौबीस घंटे में छत्तीस हजार आठ सौ तीस लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं, यानी कि कल बारह हजार एक सौ एक एक्टिव केस कम हो गए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार सोलह अगस्त तक देश भर में पचपन करोड़ सैंतालीस लाख तीस हजार कोरोना वैक्सीन के डोज दिए जा चुके हैं। बीते दिन अट्ठासी दशमलव एक तीन लाख टीके लगाए गए हैं। वहीं भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद आई सी एम आर के अनुसार अब तक उनचास करोड़ छियासठ लाख कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। बीते दिन करीब पंद्रह दशमलव छह तीन लाख कोरोना सैंपल टेस्ट किए गए हैं, जिसका पॉजिटिविटी रेट तीन फीसदी से कम है। देश में कोरोना से मृत्यु दर एक दशमलव तीन चार फीसदी है, जबकि रिकवरी रेट संतानवे दशमलव चार आठ फीसदी है। एक्टिव केस एक दशमलव एक नौ फीसदी है। कोरोना एक्टिव केस मामले में दुनिया में भारत अब दसवें स्थान पर है। कुल संक्रमितों की संख्या के मामले में भारत दूसरे स्थान पर है, जबकि अमेरिका, ब्राजील के बाद सबसे ज्यादा मौतें भारत में हुई हैं। वहीं बात करें नए स्ट्रेन के ब्रिटेन, साउथ अफ्रीका और ब्राजील वेरिएंट के मामलों की, तो स्वास्थ्य विभाग के अनुसार पिछले मंगलवार को उन्यासी नए मामले, बुधवार को अस्सी नए मामले, गुरुवार को पचासी नए मामले, शुक्रवार को नब्बे नए मामले, शनिवार को छियानबे नए मामले, रविवार को सौ नए मामले, सोमवार को एक सौ चार नए मामले और मंगलवार को सौ नए मामले सामने हैं, जिससे देश में संक्रमितों की संख्या उन्यासी हजार सात सौ छाछठ से उन्यासी हजार पाँच सौ छाछठ हो गई है। नए स्ट्रेन के कुल मामलों में रिकवरी लगभग सत्तर प्रतिशत के करीब है और लगातार नए स्ट्रेन के मामलों में भारी कमी देखी जा रही है, जो राहत की बात है। कोरोना वायरस और कोरोना वैक्सीन से जुड़ी हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।